तो दो स्वागत है मेरे YouTube चनल पर तो मैं आज आपको ELEMENTARY MATH कोछिनि पेपर सूल्व कोने जा रहा हूँ तो आप इसद कि अजर ने देखे तो आप इसे प्रिएश येर प्रिविए साथ विडियो निहीं देख जिलिए अन्टेटिन informative का तब वो जाकर देखे चले में में सक्षाप को सेक्षिन भी पर आ गए इलिमेंटरी मैठ्थमेटिक्स तब यह अब आपको प्रिवेस्टेर का क्वेशन पर का सलुशन में बताने जाना तो आप इसे प्रिवेस्ट वीडियो नहीं देखे तो ज़र जाकर देखे और लाइक अ तो इसका एंसर होगा 360 यह आपको लोएस लोएस को में मुल्टिपल नमबर तो इसका थीर नमबर का से निकालना है तो वह नमबर कौन सा होगा तो यह नमबर होगा आपका दी तूवेल टेनिफोर एंड थार्टी सिक्स तो चलिया भी 53 का देखे है दा एक्स ओफ टू नमबर इस एट विच वाव दाफुआ इसका नमबर तो इसका एंसर होगा आपका आपको इसका सलुशन चाहिए तो मैं बाद में भी स्टार्टिंग कर दिया हूं तो यह सबको सबको में सलुशन वे आपको देऊंगा थार दिन बाद तो इसका एंसर है यह 11 11 by two was 16 by 19 and 19 by 21 तो उसका बाद 25 पड़ाता है वट इस दिफ्रेंसेश बेट्वें दा बीगेस एंड आपस्मॉलेस फ्रेक्शन इसका दोनों का इस्मॉलेस एंड विगेस वह निकालनें फ्रेक्श्चर तो इसका एंसर कौन सा हो एंसर होगा एंवाइ सिक्स तो अभी आते हैं हम 56 प्रक्वेशन दा एक्वेशन अफ ए लैंड पास्टिंग थ्रू थ्री माइनस बेकर्ट थ्री माइनस थेरी एंड पर्पेंडिकुलर तू दा लाइन तू एक्स प्लस सिया तो इसका इंसर होगा आपका एक्स माइनस त्यू वाई बाइनस टीवान इक्वास तो उसके बाद आते हैं 57 पर इस अम एम अर्थमैतिक मेंज अठीय मिश्च मेंजस्य मेंज जमेट्रिक्स मिन्स ऑफ टू नंबर और 5 एनफ़ एक्स्पेक्टिवले दान नंबर आर तो तो आपके नमबर दिये है तो इसको वही बताना है एंसर तो एट एंट वेल इसका इंसर होगा फाइंड दा एंगास और इवे इलिवेशन ओफ दा संसरेंस दा लेंद ओफ दा सेड़ ओफ एंपोल इस थी टैम से दा है आइट ओफ दा पॉल तो इसको एंसर होगा 30 celsius दा लेंद ओफ ए रूम इस 5.5 एम एन विच इस विच इस 3.75 एम फाइंड दा कोस पेविंग्स दा फ्लोर तो अभी हम कोईशन ओफ 60 पढ़ाते दा राश्यो ओफ थी नमबर इस यहां पर आपको बताना होंगे तो वो नमबर है 61 और 18 तो अभी कोश्यों नमबर 61 पढ़ाते हैं 61 तो अभी कोश्यों आपसफ धरी नम्मबर सूमस फस् स्ट आपस्ट इस 45 नमक ठापस फिस उसины कंच मोश्यों हृं है वो श्यों बादे हम? 30, the value of 10, square of 150, divided by 10, 146 is, तो इसका value निकालना है, तो इसका answer वजएगा, 10,000, अब उसके बाद 61 पर डखते हैं, तो यह उसका question होजएगा, if bracket a by b x minus 1 equal to bracket b by a x minus 3, then the value of x is, तो इसका x का value निकालना है, तो x का value इसका हो जाएगा, 2, तो और भी question number 64 पर आता है, if, n2 plus 4, minus 2 n, plus 2 equal to 3, then n is equal to, तो इसमें बताने के n किसका बराबर होगा, तो minus 2 का बराबर होगा, यह answer होगा, minus 2, if m, n, n are whole number, such that m, n, n equal to 121, then the value of m minus 1 bracket m plus 1 is, तो इसका value निकालना है, तो इसका value होगा, 1000, answer D, तो 66 पर देखते हैं, the two numbers are in the ratio, 1, 2, if, 7 is added to both, there, there is a change to 5, let's say, the greatest number is, answer over, c, 28, तो 67 पर देखते हैं, ए 40% of a number is equal to, two thirds of another number, what is the ratio of, first number to, the second number, तो इसका answer होगा, 6, 5 ratio 3, अभी कैसे निकालता है, गोलने से मैं आपको बाद में, मैंच का कल्कुलेशन करके, परे डीटेल दिखाँगा, इसको, मैं बस अभी answer बता देना, आपको, 68 का होजाएगा, इस 10% of x equal to 20% of y, then x ratio y is equal to, किसका equal होगा, x and y, 20% of 10% का, तो यह equal होगा, 2 ratio 1 का, answer is b, इसका, और 69 का, find the value of, in the flowing, तो इसका value निकालना है, तो यहाँ पर question दिया होगा, इसका answer होगा, D, और question number 70 पर देखते है, find the surface area of 10 cm, multiply 4 cm, multiply 3 cm, bricks, तो इसका find the area, इसका निकाना है, 10 cm, 4 cm, 3 cm, इसका इसका, तो इसका इसका, तो इसका इसका, तो इसका निकालना होगा, 64, 164 square, cm होगा, इसका answer, तो 71 पर हम देखते हैं, ए मैं है, some hands, and cows, if the numbers of head, heads be 48, and the numbers of feet, equals 140, then the numbers of hands will be, तो इसका answer है कितना होगा, 126, इसका answer होगा, और इसका evaluate करना है, तो इसका answer, आप देखते हैं, इसका answer यह होगा, 6, तो 73 का, आप देखे, यह root, root के अंदर है, इसका answer होगा, 4 by 9, तो इसका answer होगा, तो इसका answer होगा, तो इसका answer होगा, 2, तो यह हम कुछ बताने का लहें नहीं, आप देख सकते हैं, कोशन और समझ सकते हैं, इसको क्या करना है, तो उसके बाद 75 पर देखते हैं, find the average of all the numbers between 6 and 34, which are divided by 5, तो इसमें find the average निकालना है, उसका between 6 और 34 का divisible by 5, उससे 5 से करके, तो इसका answer होगा, 20, तो इसका 76 पर देखते हैं, the differences between the place value of 7 and 3 is the number, 5274, 35 is इसका difference between निकालना place value का, इस number से, तो इसका answer होगा, 6970, तो इसका 77 पर अभी हम देखते हैं, if n is a negative number, then which of the flowing is the least, list, तो इसका answer होगा, 2N, मैं बस आपको answer बदा देना questions का, if 64, if bracket 64, square minus 36, bracket 36, square equal to 20z, the value of z, तो इसका value निकालना z का, तो यहां से कोई भी value नहीं होगा, तो इसका answer हो जाएगा, C 162, तो यहां में hcf करना है, of hcf का फोगा, highest common factors, of 4 multiply, 27 multiply, यह सब number आप देख सकते हैं, 16, multiply is, तो यह सब को multiply करें, hcf करके आपको निकालना है, यहां 1 answer, तो 1, 80 इसका answer हो जाएगा, तो यहां आपर 81 पर देख सकते है, if 3x-y equal to 27n, 3x plus y equal to 243, then x is equal to, इसका x निकालना किसका बराबर होगा, तो इसका answer है 4, तो आपको इस वीडियो का अच्छा लगए सब्सक्राब करें, तो आपको इस वीडियो का अच्छा लगए सब्सक्राब करें, तो आपको इस वीडियो का अच्छा लगए सब्सक्राब जरूर करें, तो आपको इस वीडियो का अच्छा लोगए सब्सक्राब जरूर करें,